हेलो एवरीवन, मैं Damini Verma from Ramesht Education Pvt Ltd NEET medical admission consultancy में आपका स्वागत करती हूँ। मेरा ये वीडियो क्रिएट करने का मेन मोटिव ये है कि NEET PG COUNSELLING ओवर होने के बाद एवरी ईयर स्टूडेंट्स हमारी कंपनी में ये क्वेरी करते हैं कि सर हमारी रैंक साठ से सत्तर हज़ार होने पर भी हमें टॉप ब्रांचेस नहीं मिली हैं, जबकि हमने ऑफलाइन COUNSELLING में अलॉटमेंट लिस्ट में देखा है कि एक लाख चालीस हज़ार से लेके एक लाख पचास हज़ार रैंक वाले कैंडिडेट को भी रेडियो डर्मा मेडिसिन ओबीजी जैसी top clinical branches top colleges में अलॉट हुई हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि ऑनलाइन COUNSELLING में टॉप क्लिनिकल ब्रांचेस की seat up to fifty thousand rank पर फुलफ़िल हो जाती है, जिसकी वजह से पचास हज़ार से लेके डेढ़ लाख रैंक वाले कैंडिडेट को भी एडमिशन लेना मुश्किल हो जाता है। और कैंडिडेट्स का ये भी कहना है कि हमने खुद के लिए कंसल्टेंट भी हायर किए, but stray vacancy round offline counselling में पॉसिबल नहीं होता एडमिशन लेना, बिकॉज स्ट्रे राउंड में हंड्रेड क्लिनिकल सीट्स ही वैकेंट होती हैं and one lakh students waiting में होते हैं, इसलिए स्ट्रे राउंड में हंड्रेड परसेंट एडमिशन का गारंटी नहीं होता है, क्योंकि government only three to four days का ही टाइम देती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड को कंप्लीट करने के लिए, एंड कैंडिडेट्स एक टाइम पर मल्टीपल कॉलेजेस में अवेलेबल नहीं हो सकते हैं। लो मार्क्स के कारण ऐसे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने दो तीन साल से प्रॉपर गाइडेंस ना मिलने की वजह से और लो बजट होने की वजह से ड्रॉप लिया हुआ है। अगर आपके मार्क्स लो हैं तो आप हमारे जैसे काउंसलर को वेरीफाई करने के बाद हायर करें, जिनका experience and expertise low marks वाले कैंडिडेट्स को टॉप कॉलेजेस में टॉप डिमांडिंग ब्रांचेस दिलाने में हो। जैसे कि आपने देखा होगा कि आपके फ्रेंड सर्कल में कुछ लोग रेडियो डर्मा, ओबीजी मेडिसिन जैसे टॉप ब्रांचेस 35 से 40 लाख में भी कर रहे होंगे एंड 2 से 3 करोड़ के पैकेज में भी कर रहे होंगे। इसका रीज़न आपके मार्क्स, इन्फॉर्मेशन, आपके काउंसलर की नॉलेज एंड एक्सपीरियंस एंड आपके, आपने किस राउंड में काउंसलर हायर किया है इस पर डिपेंड करता है। अगर आपके मार्क्स एंड बजट दोनों ही लो है, दोनों ही कम हैं एंड आप प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, देन सीपीएस कोर्स में आप डीजीओ, डीसीएच, डी पैथो जैसे डिप्लोमास ज्वाइन कर सकते हैं। इन द एंड मैं आपको यही सजेशन देना चाहूँगी कि टॉप कॉलेजेस की seat round one and round two में फुलफ़िल हो जाती है, इसलिए रिज़ल्ट से पहले काउंसलर हायर करें। अगर हमें हायर करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी कंपनी का website, URL, WhatsApp number and candidates review आपको मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी कंपनी में विज़िट कर सकते हैं। हमारी कंपनी 18 इयर्स के experience, 12 branches and associate offices के साथ इंडिया के डिफरेंट सिटीज़ में रन कर रही है। Thank you so much.